दिखें, आम बोल चाल में एक शाब्द का हम लोग बहुत ज्यादा प्रियोग करते हैं, फटीचर, तो इस वीडियो में, इंग्लिश में और हिंदी में फटीचर को क्या बोलते हैं, जानेंगे, एक सेंटेंस में इसको यूज करके अच्छी तरह से समझेंगे, देखें, very bad condition as clothes are torn face and hair are dusty मतलब a miserment can be called furniture जो फटे पुराने कपड़े पाने राता हो भद्दा हेयर हेय तुछ गरीब निर्धन कंगाल या कंगला ऐसे लोग furniture का लाते हैं जो कभी-कभी कंजूज को भी furniture के अर्थ में ले लिया जाता है इंग्लिश में furniture को बोलते हैं ill-conditioned, worn-out, shabby, tatty, unkempt, miserable या miser एक sentence में इसको example से समझते हैं जैसे बोलेंगे वो एक number का कंजूस आदमी है furniture बना घूमता रहता है मतलब हुआ इंग्लिश में he is number one miser man keeps roaming around like a shabby ठीक है तो उमीद आपने furniture शब्त को इंग्लिश और हिंदी में example के साथ में अच्छी तरह से समझ लिया है thanks for watching education desk